Hello welcome back to my channel दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब बहुत बढ़िया होंगे और बहुत ही अच्छे होंगे। गाइस, आप सबके लिए एक और, और धमाकेदार वीडियो लेके आ गए हैं। तो सबसे पहले उस वीडियो का प्रीव्यू यहाँ पे आप देख लीजिए।
जिस्म से।
तो गाइस, अभी अभी जो आपने वीडियो देखा, इस वीडियो में आप अगर ध्यान से देखे होंगे तो text स्क्रॉल हो रहा है, इसके बाद से बैकग्राउंड में भी देख रहे हैं तो ब्लर है और छोटा फोटो है उसमें भी एक इफेक्ट लगाया गया है। तो बहुत ही अच्छा से वीडियो है और बहुत ही अच्छा वीडियो है ये। तो वीडियो को पूरा देखेगा, इस वीडियो का tutorial है। I hope कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले बोलना चाहेंगे कि अगर आप चैनल पर नए आए हो, पहली बार आए हो, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना कि आने वाला हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम टाइम मिले। इंस्टाग्राम, टेलीग्राम दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर फटाफट से फॉलो कर लो अगर आप अभी तक मुझे फॉलो नहीं किए हो। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले पूरा डिटेल में आप ध्यान से दिखेगा और वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं guys. So welcome back guys, हम आ गए अपना मोबाइल का होम स्क्रीन पे। वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिएगा विदाउट स्किप किए हुए, तभी आप लोग क्लियरली समझोगे। सबसे पहले हम लोग अपना alight motion एप्लीकेशन को यहाँ से ओपन करते हैं और यहाँ पे एक फ़ोटो का रिक्वायरमेंट होगा। जो भी आप फ़ोटो दिखाना चाहते हो अपने status में, आप अपना या अपना जीएफ का किसी का भी फ़ोटो यहाँ पे आप ऐड करके बना सकते हो, ठीक है। तो एकदम ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले ये बड़ा वाला प्लस जो है दिख रहा है, यहाँ पे प्लस करोगे, नौ सोलह का रेशियो ले लेंगे, रेजोल्यूशन में सेवन ट्वेंटी, फ्रेम रेट में थर्टी ले लो, बैकग्राउंड में ब्लैक लेकर यहाँ से क्रिएट प्रोजेक्ट पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। अब यहाँ पे अपना एक फ़ोटो को ऐड करना है गाइस। तो चलो अपना एक फ़ोटो ऐड करते हैं, उसके लिए प्लस करेंगे। यहाँ पे मीडिया वाले ऑप्शन पे चले जाएंगे। मीडिया वाले ऑप्शन पे जाने के बाद अपना गैलरी से एक फ़ोटो को ऐड करेंगे गाइस, ठीक है। चलो मैं अपना एक फ़ोटो यहाँ पे देख सकता हूँ, कोई भी एक फ़ोटो ले लेते हैं। तो चलो ये वाला फ़ोटो, ये वाला फ़ोटो ले लेते हैं, ठीक है। हाँ, अब यहाँ से मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे क्लिक करोगे, ऊपर से थर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लोगे और राइट से लेफ्ट की तरफ इस तरीके से करके फ़ोटो को थोड़ा सा छोटा कर लोगे, ठीक है। इतना छोटा कर लो, जितना छोटा आप दिखाना चाहते हो इतना छोटा आप कर लो, ठीक है। अब यहाँ से आपको बैक करने हैं। अब आपको नेक्स्ट स्टेप में करना क्या है, इफेक्ट पे जाएंगे, ऐड इफेक्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे अदर्स वाले ऑप्शन पे चले जाओगे, यहाँ पे फील बिहाइंड लिखा हुआ है, इसको क्लिक करोगे, यहाँ से स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक कर लोगे, ठीक है। अब फील बिहाइंड जो है वो आप देख लो ध्यान से, यहाँ से आपको स्ट्रेंथ को थोड़ा सा आपको हल्का सा बढ़ा देनी होगी, ज़्यादा नहीं, हल्का सा बढ़ा देना है, ठीक है। फेदर पे क्लिक करना है, फेदर पे क्लिक करके आपको थोड़ा सा बढ़ा देना है, तब ये फेदर जो है ये फोटो के साइड साइड में आपको हल्का हल्का फेदर दिखने को मिलेगा, जो काफ़ी अच्छा लगता है, ठीक है। यहाँ से आप सेचुरेशन भी आप चाहो तो बढ़ा सकते हो, घटा सकते हो, वो अपने हिसाब से रख लेना, ठीक है। मैं हल्का बढ़ा दे रहा हूँ। ब्राइटनेस को इधर से थोड़ा सा डाउन करना है, ठीक है। तो ब्राइटनेस को इधर से मैं थोड़ा सा डाउन कर दे रहा हूँ। इधर से गामा पे क्लिक करके हल्का सा आपको इंक्रीज़ करना है गामा को, ठीक है, हल्का सा।
अब ये इतना का काम हो गया। अच्छा, आपको इधर से ये जो कलर आप देख रहे हो ना बैकग्राउंड का, ये कलर आपको चेंजेस करने हैं, तो यहाँ से आप कलर भी चेंजेस कर सकते हो, जो भी आप कलर देना चाहो वहाँ से वो कलर को चेंज करके यहाँ से टिंट पे क्लिक करोगे, यहाँ से इसको बढ़ाओगे तो देख लो वो कलर जो है वो बैकग्राउंड में आपको वो कलर दिखेगा। तो ये मैं जस्ट आपको बताने के लिए बताया, आपको करना है तो कर लेना, मुझे नहीं करना है, ठीक है। हो गया। अब इसी फोटो पे क्लिक करेंगे, इफेक्ट पे जाएंगे, यहाँ से ऐड इफेक्ट पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ से मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे क्लिक करेंगे, यहाँ से ऑक्सीलेट को चूज़ करेंगे, यहाँ से स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक कर लेंगे, ठीक है। अब ऑक्सीलेट को ओपन कर लेने के बाद गाइस एंगल को 45 रहने देना है, फ्रीक्वेंसी पे क्लिक करना है, फ्रीक्वेंसी को 0.15 कर देना है, ठीक है। ये देख लो इतना काम कंप्लीट। अब आपको करना है कि यहाँ पे अपना एक चैनल का लोगो बना लो, तो चलो प्लस करते हैं और text पे जाते हैं गाइस, यहाँ पे अपना चैनल का लोगो बना लेते हैं। तो मैं अपना जो इंस्टाग्राम आईडी है वो लिख देता हूँ। तो गाइस अगर आप लोग इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो नहीं किए हो अभी तक तो फॉलो कर लो यार, क्या कर रहे हो। और टेलीग्राम का भी आईडी डिस्क्रिप्शन में है, तो जाकर फॉलो कर लेना, ठीक है। क्योंकि जो भी वीडियो बनाता हूँ सबका मटेरियल वहाँ पे आपको आसानी से मिल जाता है, तो वो आपका ही फ़ायदा है। text लिख लेने के बाद यहाँ पे अलाइनमेंट लेफ्ट साइड के कॉर्नर पे देखोगे तो अलाइनमेंट का ऑप्शन मिलता है, इसको एक बार क्लिक कर लो, ठीक है। अब रोबोटो रेगुलर पे क्लिक करना है और ये वाला फॉन्ट को ले लेना है गाइस, ये वाला फॉन्ट, ये वाला फॉन्ट इसका बाय डिफ़ॉल्ट फॉन्ट है, ये आपको एक्सटर्नल ऐड करने की जरूरत नहीं है, बाय डिफ़ॉल्ट फॉन्ट है, ठीक है। बहुत भाई लोग बोलते हैं कि भाई पूरा नाम बता दो text का, तो चलो बता देते हैं। रोबोटो मीडियम लिखा हुआ है, इसको आप क्लिक कर लेना। अब एटीन पी टी पे क्लिक करना, इसको फोर्टीन पे क्लिक कर लेना, text कलर पे क्लिक करना, वाइट कलर को चूज़ करना, यहाँ से ओके पे क्लिक कर देना है, ठीक है। अब आपको इफेक्ट पे क्लिक करना है, ऐड इफेक्ट पे क्लिक करना है, नीचे में आओगे text पे क्लिक करना है, text स्पेसिंग पे क्लिक करना है और देन स्टैंडर्ड सेटिंग पे क्लिक कर लेना। अब इसको इस तरीके से करके आपको बढ़ाना है गाइस, ठीक है। तो ये देख लो कुछ हम लोग 50 के करीब रख देते हैं तो काफ़ी अच्छा लगता है। अब यहाँ पे आपको मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे आना है, इस text को अच्छा से यहाँ पे हम लोग को एडजस्ट कुछ इस तरीके से कर देने होंगे, ठीक है। इतना काम हो जाने के बाद आपको स्क्रीन पे टाइप करना है, फिर प्लस करेंगे, फिर text पे जाएंगे और यहाँ पे कुछ इमोजी हम लोग ऐड कर लेंगे, ठीक ठीक है। तो चलो कुछ इमोजी हम लोग यहाँ पे ऐड कर लेते हैं गाइस, ठीक है। अब यहाँ पे आपको text कलर पे क्लिक करना है और इस ऑप्शन पे क्लिक करके इसको ऊपर से नीचे कर दोगे, ठीक है। अब ये text का जो कलर है ये आपको क्लियरली मतलब ये दिखने लगेगा, ठीक है। अब अलाइनमेंट वाला ऑप्शन पे एक बार क्लिक कर लो, ठीक है। यहाँ पे अब यहाँ पे ओके पे क्लिक करोगे, यहाँ से आपको मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे आना है और इस, इसको पीएनजी को अच्छा से नीचे में आपका जो चैनल लोगो उसके नीचे रखना है। और ये थर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करके गाइस इसको थोड़ा सा छोटा बड़ा करके अब अपने हिसाब से इसको एडजस्टमेंट करके यहाँ पे रख देते हैं, ठीक है। अच्छा, अब इन दोनों को यहाँ पे क्लिक करके होल्ड रखोगे सिलेक्ट हो जाएगा, फिर दूसरा पे क्लिक करोगे तो सिलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब आपको सेलेक्ट हो जाने के बाद यहाँ पे लिखा हुआ सेलेक्ट टू लेयर, ये फर्स्ट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे तो ये दोनों मर्ज होके एक बन जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग को गाना का जरूरत है तो प्लस करते हैं, मीडिया पे जाते हैं और अपना गैलरी से एक गाना को ऐड कर लेते हैं गाइस। तो चलो ये वाला सॉन्ग है, ये वाला ले लेते हैं, यही वाला सॉन्ग है, देख सकते हो गाइस, जिस्म से जान तक पहला वर्ड यहाँ तक आ रहा है।
तो यहाँ पे एक मैं बीट लगा देता हूँ ताकि हमको नेक्स्ट में काम करना पड़ेगा। अब इस पर क्लिक करते हैं text वीडियो पे गाइस, और थ्री डॉट पे क्लिक करोगे, एक्सेक्ट ऑडियो कर दोगे और वीडियो पे क्लिक करके वीडियो को डिलीट कर लेना है, ठीक है। अब साउंड पे क्लिक करके होल्ड रखना है गाइस और नीचे में लाकर छोड़ देना है, ठीक है। अभी लास्ट तक चले जाओगे, ये फोटो पे क्लिक करोगे, स्पीड पे क्लिक करोगे, इस एरो पे क्लिक करोगे, स्क्रीन पे टैप करोगे, ठीक है। फिर से इस वाला ऑप्शन पे क्लिक करोगे, इफेक्ट पे, स्पीड पे क्लिक करोगे और इस वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना एरो पे। अब देखोगे पहला वर्ड है मेरा जिस्म से जान तक, ये यहाँ तक आ रहा है, तो थोड़ा दो उंगली का मदद से थोड़ा छोटा कर लेना, ठीक है। अब प्लस करते हैं, text पे जाते हैं और यहाँ पे लिखते हैं जिस्म से जान तक, ठीक है। तो ध्यान से देखना, ये गाना अभी बहुत ही trending में चल रहा है आपका इंस्टाग्राम रील्स पे, जिस्म से जान तक, ठीक है। फटाफट से देखो, एकदम क्लियरली समझ जाओगे। और गाइस कमेंट करो आप लोग, कमेंट बहुत कम कर रहे हो आप लोग, लाइक भी बहुत कम कर रहे हो। वीडियो तो आप लोग देख ही लेते हो लेकिन लाइक शेयर नहीं करते हो, लाइक शेयर किया करो यार, ठीक है। अब ये हो जाने के बाद आपको ये अलाइनमेंट वाला ऑप्शन पे एक बार क्लिक कर लो। यहाँ पे बहुत ही ध्यान से देखना होगा गाइस। अब text कलर पे क्लिक करना है, यहाँ से वाइट कलर को चूज़ कर लो। रोबोटो रेगुलर पे जाओगे, इस फॉन्ट का नाम है सिंटे डिकोरा, सिंटे डिकोराटिव ब्लैक, ठीक है। इसको ले लेते हैं गाइस। अब ये दो लाइन में रखोगे तो ज़्यादा दिखेगा, तो मैं एक ही लाइन में का वीडियो बनाए थे तो इसको इस तरीके से कर लेते हैं, ठीक है। और 18 पीटी पे क्लिक करना है गाइस और इसको थोड़ा छोटा कर देना है, ठीक है। इधर से आपको 14 तक कर देना है, यहाँ से ओके पे क्लिक करेंगे। अब मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे आएंगे और मूव एंड ट्रांसफॉर्म की मदद से इस text को अच्छा से यहाँ पे एडजस्ट कर देंगे गाइस, ठीक है, कुछ इस तरीके से। अच्छा, अब आपका जो चैनल लोगो है इसको भी आप चाहो तो छोटा बड़ा कर सकते हो, तो इसको थोड़ा छोटा रखते हैं ताकि देखने में अच्छा लगे, ठीक है। ये देख लो, थोड़ा text से आपका छोटा रहेगा ना तो देखने में अच्छा लगेगा, ठीक है। अब आपको ध्यान से देखना है, सबसे पहला काम ये करना है कि कहाँ तक आपका बीट है, कहाँ तक ये सॉन्ग है, वहाँ तक रख देना है। हो गया। ऐसा आपको करना है क्या, यहाँ पे बहुत ही ध्यान से देखना है, इस text पे क्लिक करना है, इफेक्ट पे जाना है, यहाँ से ऐड इफेक्ट पे जाओगे, डिस्ट्रीब्यूशन एंड वार्प पे जाओगे, क्रूल वाला ऑप्शन पे क्लिक कर लोगे, यहाँ पे क्रूल लिखा हुआ है, स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक करोगे, ठीक है। अब क्रूल पे क्लिक कर लेने के बाद यहाँ पे text का शुरू में एक प्लस लगा दो और इधर में, इधर में आने के बाद लास्ट से थोड़ा पहले रहोगे, यहाँ पे एक और प्लस लगा दोगे, ठीक है। यहाँ पे ध्यान से देखना, एक और चीज़ मैं बताऊंगा जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अब जो text का शुरू में आए हो ना, text का शुरू में आने के बाद इधर से आपको इधर से कम करने होंगे, ठीक है। ये मैं आपको बताऊंगा, अभी देख लो कुछ इस तरीके से आपको दिख रहा है, अभी उतना अच्छा दिख नहीं रहा है, तो ये पूरा सेटिंग कैसे होगा वो देख लो। रेडियस पे आ जाओगे, रेडियस पे कहीं प्लस नहीं करना है, इसको पूरा का पूरा जीरो कर देना है। इधर से देख लो, इधर से पूरा जीरो हो गया। अब यहाँ पे ध्यान से देखना, एग्जैक्ट मुझे तो पता ही है कि कितना वैल्यू देना है, बट ये अगर आप जानोगे तो आपको पता चलेगा कि कितना वैल्यू देना है, तो वो कैसे पता चलता है, ये देख लो। अब यहाँ पे आ गया ना, यहाँ से देख लो कि यहाँ पे आपका text दिख ही नहीं रहा है, ठीक है। यहाँ से देख लो, यहाँ पे यहाँ से text दिखना स्टार्ट हुआ, तो आपको यहाँ पे आ जाना है और इसको इस तरीके से करके थोड़ा सा और बढ़ाना है, जहाँ पे text आपका दिखने लगे। देख लो यहाँ पे text दिखने लगा हल्का सा।
अब ये रखना है 0.173, ठीक है। अब इधर लास्ट में आ गए, लास्ट में आने के बाद यहाँ पे एक और चीज़ आपको ध्यान देना है। ये लास्ट में आओगे ना तो देखो इतना ही दिख रहा है, जान पूरा लिखना है या तक दिखना है, ठीक है। तो इसको और भी बढ़ाना है, ध्यान से देख लो। ये देख लो यहाँ पे मेरा 900 पे जाके ये कंप्लीट हो रहा है। अब अगर मैं text को दिखाऊं तो ये देख लो कुछ इस तरीके से text आपका दिख रहा है, जो काफ़ी यूनिक है, काफ़ी कमाल का है। हो गया। अब इसी text पे क्लिक करते हैं दोस्तों, आप इफेक्ट वाला ऑप्शन पे जाएंगे दोस्तों और ये क्रूल वाला जो इफेक्ट लगा है दोनों के बीच में एक कर्व लगा देना है, ठीक है। I hope कि आप इंजॉयली और क्लियरली सीख पा रहे होंगे, ठीक है। अब ये देख लो, ये आपका काम जो है पूरा का पूरा यहाँ पे देख लो कितना यूनिक तरीका से वीडियो आपका लग रहा है, देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है, ठीक है। अब इस text पे आप क्लिक करना है, इफेक्ट पे जाना है, यहाँ से ऐड इफेक्ट पे जाना है। अब आपको प्रोड्यूसर पे जाना है, स्टाइपल्स पे क्लिक कर लेना है, स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक कर लेना है, ठीक है। स्टाइपल को ओपन करेंगे, काउंट को 0.5, विड्थ को 0.13 रखेंगे गाइस यहाँ से हम लोग, ठीक है। नीचे आओगे फेस पे क्लिक कर लो, प्लस कर लो और इस तरीके से करके दो बार text के अंदर से कलर चला जाए उतना तक आपको रखना है। इसको क्लिक करके होल्ड रखना है, शुरू में रख देना है। अब थोड़ा सा आगे बढ़ के यहाँ पे एक और प्लस लगा दो और फिर वापस लेफ्ट से राइट की तरफ हम लोग को एक बार लेके जाना है। अब ये लेफ्ट से राइट राइट की तरफ एक बार लेके जाना है, वो मतलब क्या है, ये बीच में देखो ये कलर है और ये जो कलर है यही कलर आपका जा रहा है, ठीक है, समझ गए हैं यहाँ पे। अब इतना काम हो जाने के बाद आपको करना क्या है, नीचे आना है और यहाँ पे एक स्मूथिंग का ऑप्शन मिलता है। स्मूथिंग पे आने के बाद इधर से स्मूथिंग को थोड़ा सा बढ़ा देना है। अब यहाँ से कलर को हम लोग को चेंज करना है, तो हम रखे थे ये गोल्डन कलर, तो आप गोल्डन कलर रखना चाहे तो गोल्डन कलर रख सकते हो। इस वाले ऑप्शन से इसको गाइस यहाँ से आपको डार्क करना है, ठीक है। अब ये text देखोगे तो पूरा क्लियरली आपको देखने को मिलेगा ये इस तरीके से, तो देखो कितना कमाल का इफेक्ट लग रहा है, ठीक है। अब text पे क्लिक करना है, बॉर्डर एंड साइडों पे जाकर थर्ड वाले ऑप्शन पे जाके इसको एनेबल कर देना है, बस इतना काम कंप्लीट हो गया। अब ये नेक्स्ट वर्ड लिखने के लिए यहीं पे आपको क्लिक करना है, यहाँ से इसको कॉपी कर लेना है, कॉपी लेयर कर लेना है। यहाँ पे आपको इसी ऑप्शन पे क्लिक करके पेस्ट करना है। जो भी आपका वर्ड है वर्डिंग को सिर्फ फिर यहाँ से चेंज कर देना है, ठीक है। अब एक काम करना है, पूरा जब text आप लिख लोगे तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक ब्लैक स्क्रीन वीडियो मिलेगा, उसको आपको ऐड करना है। चलो मैं उसको पहले ऐड कर लेता हूँ गाइस यहाँ पे। अब गाइस देख सो देख सकते हो ये वाला ब्लैक स्क्रीन वीडियो मैंने यूज़ किया था, ये वाला वीडियो मैं लेके आ गया हूँ, ये भी आपको मेरा टेलीग्राम पे मिल जाएगा। अब इसी पे क्लिक करोगे, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाके थर्ड वाला ऑप्शन जाके थोड़ा सा इसको जूम कर लेना, यहाँ से बैक करना है। बैक कर लेने के बाद आपको ब्लेंडिंग पे जाना है, यहाँ से लाइटिंग पे जाना है और इसको स्क्रीन पे सिलेक्ट कर देना है, ठीक है। ये आपका काम कंप्लीट हो गया। बट ये देखोगे तो ये छोटा रहेगा, इसको आपको बड़ा कैसे करना है, अब इस पर क्लिक करना है, यहाँ पे इसको कॉपी कर लो और इसके बाद से नेक्स्ट जहाँ पे आपको यह यहीं पे क्लिक करके यहाँ से पेस्ट कर लो। अब ये देख लो यहाँ से बड़ा हो गया, मतलब आपका वीडियो अगर बड़ा है तो और भी इसको पेस्ट कर सकते हो। ये मेरा इतना ही वीडियो है चौदह सेकेंड का, तो यहाँ पे चौदह सेकंड पे इस पर क्लिक कर देंगे, ट्रिम टू राइट कर देंगे, ठीक है। अब ये वीडियो कंप्लीटली बन के रेडी हो गया है। तो आई होप कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा, अच्छा से सीख गए होंगे, समझ गए होंगे, अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को जरूर एक लाइक कर देना, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना कि ऐसे ही न्यू trending वीडियो आपको कंटिन्यूली मिलते रहेगा। वीडियो को सेव करने के लिए यहाँ से शेयर वाला ऑप्शन पे जाओगे, वीडियो सेलेक्ट रहेगा, यहाँ से एक्सपोर्ट करोगे तो वीडियो आपके गैलरी में सेव हो जाएगा। Thank you so much इस वीडियो को देखने के लिए।